सेशन को करना है, करते चलना है लाइक, ठीक है। यदि Safalta क्लासेस यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्या करना है, यदि चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई चैनल को भी करते चलना है सब्सक्राइब। और वहीं अगर बात की जाए Safalta ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो ऐप को भी भाई करते चलना है डाउनलोड, ऐप को भी डाउनलोड करते हुए चलना है। तो भाई मॉर्निंग मोटिवेशन के साथ हमारे सेशन को शुरू करते हैं। मॉर्निंग मोटिवेशन के साथ सेशन का करते हैं शुभारंभ। और कहा जा रहा है sometimes later becomes never, do it now. तो भाई वेरी ऑफन, वेरी ऑफन हम लोग, अ, कुछ ना कुछ चीज़ों के लिए, लाइफ के गोल्स के लिए कभी-कभी कह देते हैं, इंपॉर्टेंट चीज़ों के लिए कह देते हैं कि बाद में कर लेंगे। तो भाई बाद में कभी नहीं आता है। और कोटेशन यही कहता है, कोट यही कहता है कि जो भी करना है, जो भी सोचा है, जो भी इंपॉर्टेंट काम, जो भी गोल सेट किए हैं वो अभी करने हैं, जैसे ही आपने सोचा उसके बाद तुरंत। और यही बात भाई कही जा रही है कि भाई नेवर, समटाइम्स लेटर, अगर आप यदि कोई भी काम सोचते हैं कि भाई ये बाद में कर लिया जाएगा, स्पेशली अपने इंपॉर्टेंट गोल्स को लेके, तो ऐसा होता नहीं है। तो इस वजह से आपको उसको अभी के अभी अकम्प्लिश करना होगा एज एंड when आप उसको सोचें। ओके, तो यही आपका मोटिवेशनल कोट है। तो चलो इस मोटिवेशनल कोट के साथ सेशन को स्टार्ट करते हैं और देखते हुए चलते हैं। तो और हम हैं आपके साथ सक्सेस तक, यानी कि सफलता हमारा मोटिव यही है कि हम हैं आपके साथ, हम हैं आपके साथ सक्सेस तक, साथ रहेंगे सक्सेस तक, यही हमारा यहाँ पर मोटिव है। ओके, तो भाई सबसे पहले किस प्रकार से सेशन चलने वाला है ये देखते हुए चलते हैं। तो प्रीवियस सेशन की हेडलाइंस के साथ सेशन को शुरुआत करेंगे, है ना। प्रीवियस सेशन में जो भी हेडलाइंस थी, जो भी चीज़ें हमने पढ़ी थी, उसके साथ सेशन को शुरुआत करेंगे। उसके बाद आज की मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs पे एक बार नज़र डालेंगे। उसके बाद यदि इस न्यूज़ से रिलेटेड कोई स्टैटिक जीके होगी तो ऑफकोर्स उस स्टैटिक जीके को भी देखते हुए चलेंगे। और यहीं अगर बात की जाए एमसीक्यूज अगर कोई भी होगा इसी के न्यूज़ के बीच में, तो वो सारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन से देखते हुए चलेंगे। ओके, और वो क्वेश्चंस रहेंगे रिवीजन वाले, और साथ ही साथ लास्ट में जो एमसीक्यूज रहेंगे वो ऐसे रहेंगे जो पढ़े नहीं थे, और ऑफकोर्स लास्ट सेशन में जो होमवर्क रहता है उसका सबसे आखिरी में चलते करते हुए चलते हैं डिस्कशन। ओके, तो सबसे पहले भाई वेरी गुड मॉर्निंग सभी को, very good morning Vinod, Rupa, Subhash, Kuldeep, Parvati, Julie, Sumit, PK, good morning भाई सभी लोग ज्वाइन करते जाओ। और 18 दिसंबर है आज की तारीख, क्या तारीख है? तारीख है 18 दिसंबर 2021। और शुरुआत करते हैं डेली अफेयर्स, current affairs का Daily तड़का के साथ। तो सबसे पहले जैसे कि आपको पता है प्रीवियस डे की हेडलाइन से शुरुआत करते हैं और महादेव का नाम लेते हुए सेशन को करते हैं शुभारंभ। तो देखते हैं क्या पढ़ाया था, क्या सब पढ़ा था प्रीवियस डे में। तो भाई प्रीवियस डे में सबसे पहले हम लोगों ने ये पढ़ा था कि राजस्थान को एक पुरस्कार दिया गया है, national energy conservation award. Rajasthan को एक पुरस्कार दिया गया है नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन अवार्ड। ये महज प्रीवियस डे की हेडलाइंस होती हैं, सिर्फ एक फ्लैश के लिए, जिससे कि एक आपके माइंड के आगे फ्लैश हो जाए कि क्या क्या पिछले सेशन पढ़ा, इसलिए देखते हुए चलते हैं। इसके अंदर की जितनी भी बातें हैं ये आपको कल के सेशन में ही से इंफॉर्मेशन मिलेंगी। तो राजस्थान को नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन पुरस्कार से सम्मानित किया गया।
उसके बाद बात की जाए सुधा मूर्ति, प्रियंका चोपड़ा और ऐश्वर्या राय, ये दुनिया की मोस्ट एडमायरेबल वुमेन रही हैं 2021, वो भी इंडिया की तरफ से। अब ओवरऑल लिस्ट में कौन कौन रहा, मेल ओवरऑल मेंस लिस्ट में कौन कौन रहा, विमेन लिस्ट में कौन कौन रहा, ये सारी बातें यहाँ पर दी गई थी। और मोस्ट इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज इसमें मोदी जी भी रहे आठवें नंबर पे जो है मेंस लिस्ट में, और वहीं वुमेन्स लिस्ट में टॉप किया है मेंस लिस्ट में बराक ओबामा जी ने, और इन्हीं के वाइफ ने इस यहीं के विमेन लिस्ट में टॉप किया, ठीक है। फिर बात की जाए एसबीआई ने रिन्यू किया है इंडियन आर्मी के साथ एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, जिसके अंतर्गत इन्होंने कहा है कि जितने भी आर्मी पर्सोनल्स और उनको आ, उनकी फैमिलीज होंगी उनको बेनिफिट दिया जाएगा इसके अंतर्गत। फिर बात की जाए NTPC ने अवार्ड किया है कंट्री का पहला ग्रीन हाइड्रोजन माइक्रोग्रिड प्रोजेक्ट। तो यहाँ पर NTPC ने कंट्री का पहला ग्रीन हाइड्रोजन माइक्रोग्रिड जो प्रोजेक्ट है उसे अवार्डेड किया, इसे सम्मानित किया है। और ये जो है सिमाद्री प्लांट आंध्र प्रदेश में ये प्रोजेक्ट रहेगा, जिसको यहाँ पर NTPC ने क्या किया है, इसको यहाँ पर NTPC ने इसको सम्मानित किया है, ये बात कही जा रही है। फिर नीरज चोपड़ा को यहाँ पर एस जे एफ I यानी कि स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट जो है एक आपकी जो है फाउंडेशन होती है, उसके अंतर्गत स्पोर्ट्समैन ऑफ द ईयर रहे हैं नीरज चोपड़ा। और वहीं मीराबाई चानू ये इसी एस जे एफ I में sports women of the year रही हैं। और यहाँ पर सुनील गावस्कर को इसका एक मेडल भी भाई दिया जाता है जो इसके अंतर्गत इनको दिया गया था। और लास्ट गवर्नमेंट ने एक्सटेंड की थी प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना। कब शुरू हुई, क्या थी योजना के अंतर्गत, क्या योजना के ऑब्जेक्टिव्स थे, मोर क्रॉप पर ड्रॉप और सारी चीजें सारी चीजें यहाँ पर बताई गई थी। और इसको चार साल के लिए माने कि 2025-26 तक के लिए इसको एक्सटेंड कर दिया गया है। इनके ऑनगोइंग प्रोजेक्ट को कितना कैपिटल लगा, ये सारी बातें भाई देखी थी हमने, ये सारी बातें। सेशन ज्वाइन कर रहे हो, ज्वाइन करने के साथ पहला अटैक काम है, यदि सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब बटन पर फटाफट से आपको सब्सक्राइब बटन प्रेस करनी है। साथ ही साथ आपको जो है यहाँ पर अगर आप जो ऑलरेडी ज्वाइंट हो तो आपको सेशन को लाइक करना है, क्योंकि सेशन होने वाले सुपर सुपर मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो भाई पिछले दिन की हेडलाइंस होती हैं कंप्लीट, और भाई बाकी लोग भी जुड़ते जा रहे हो, बहुत अच्छे बहुत अच्छे। Good morning Shalini, okay Jat ji, Shakeel, very very good morning. तो चलो आज की मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ पर नजर डालते हैं। तो यहाँ पर कहा गया उत्तराखंड में देखा जाता है अस्कोट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। क्या कहा जाता है? अस्कोट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी होता है उत्तराखंड में, अस्कोट वन्य जीव अभ्यारण्य। इसको इको सेंसिटिव जोन घोषित कर दिया गया। क्या होता है ये इको सेंसिटिव जोन? ये उत्तराखंड का एस्कॉट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये किसके लिए, कौन सी स्पीशीज के लिए फेमस होते हैं? तो आओ ये सारी बातें देखते हुए चलते हैं। Very good morning Mudassir, okay. तो कहा जा रहा है, कहा क्या जा रहा है, तो भाई यहाँ पर एक उत्तराखंड में वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, वन्य जीव अभ्यारण्य है, जिसका नाम है अस्कोट वन्य जीव अभ्यारण्य, और कहा जा रहा है इसको इको सेंसिटिव जोन डिक्लेयर कर दिया गया है। अब आओ देखते हुए चलते हैं क्या बात की जा रही है। तो ministry of environment forest and climate change ने कहा है कि यहाँ पर 454, 400 यहाँ पर कह सकते हैं चौवन दशमलव छः पाँच स्क्वायर किलोमीटर का जो एरिया होता है अस्कोट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के आसपास, जो कि आपको उत्तराखंड के पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिलेगा, उसको आपको इको सेंसिटिव जोन में डाल दिया गया है। अब ऐसा क्यों किया गया? पोचिंग वगैरह, हंटिंग वगैरह से बचने के लिए। तो कहा गया ये जो एरिया है ये जीरो से 22 किलोमीटर जो एरिया है एस्कॉट वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी का, उसको इको सेंसिटिव जोन में डाल दिया गया है। और बात की जाए इसको कहा क्या कहा जाता है, ग्रीन पैराडाइज ऑन अर्थ कहा जाता है इसको, यानी कि एस्कॉट वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी को। और ये सैंक्चुरी यहाँ पर ये कहा कहा गया कि 54 किलोमीटर पिथौरागढ़ से 54 किलोमीटर नॉर्थ की ओर ये स्थित है। और इसको 1986 में भैया बनाया गया था। किसके लिए? मस्क डियर को और रेयर हिमालयन स्पीशीज के लिए। किसके लिए भाई? मस्क डियर के लिए। और यहाँ पर रेयर हिमालयन स्पीशीज के लिए यहाँ पर इसको बनाया गया था, ये बात यहाँ पर बताई जा रही है। और कहा जा रहा है कि यहाँ पर क्योंकि, क्योंकि यहाँ पर गांव का, विलेजेस का आसपास है स्थापना, मैंने क्या कहा था इको सेंसिटिव जोन, कोई ना कोई रीजन है, अभी बताएंगे क्या रीजन है। तो यहाँ पर क्योंकि गांव वगैरह आसपास देखने को मिलते हैं ना, तो इसके लिए क्या कहा जा रहा है कि यहाँ पर देखा जा रहा है कि ह्यूमन का इंटरफेरेंस रहता है, मानव का अतिक्रमण, यानी कि मानव से के थ्रू हंटिंग वगैरह की दिक्कतें आती हैं, तो जिस वजह से यहाँ पर ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट्स होता है, रहता है, दिक्कतें रहती हैं, और इसीलिए इसको इको सेंसिटिव जोन में डाला जा रहा है। यही रीज़न है कि इसको कहाँ जा डाला जा रहा है, इको सेंसिटिव जोन में डाला जा रहा है। तो ये बात याद रखना कि भाई इको सेंसिटिव जोन ऐसे ही रीज़न से डाला जाता है। तो आओ अब देखते चलते हैं कि क्या है ये इको सेंसिटिव जोन। तो कहा जाता है, कहा जाता है कि ये जो, जो ये पारिस्थितिक संवेदनशील क्षेत्र होते हैं, या जो कहते हो इको सेंसिटिव जोन या इकोलॉजिकली फ्रेजाइल एरियाज होते हैं, ये एरिया ऐसे आते हैं जो 10 किलोमीटर, यानी कि कैसे एरिया, जो भी प्रोटेक्टेड एरियाज होते हैं, जैसे कि वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरीज हो गई, नेशनल पार्क हो गए, या कोई भी दूसरा प्रोटेक्टेड एरिया है, इसके आसपास के 10 किलोमीटर के एरिया को इको सेंसिटिव जोन में डाल दिया जाता है। और कहा जाता है यदि ज़रूरत पड़े तो इससे ज़्यादा एरिया को भी डाला जा सकता है इको सेंसिटिव जोन में। और ministry of environment forest and climate change ने ये डिक्लेयर किया था, किसके अंतर्गत आता है, एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट, एक्ट 1986 के अंतर्गत ये देखने को मिलता है। किसके अंतर्गत? एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के अंतर्गत ये इको सेंसिटिव जोन की बात की जाती है। और यहाँ पर कहा जा रहा है, यहाँ पर कहा जा रहा है भाई इसके अंतर्गत ऐसे एरियाज, ऐसे एरियाज जो सेंसिटिव एरियाज होते हैं, जिनके जैसे आसपास आप कह रहे हो गांव स्थित है या फिर जहाँ पर पोचिंग हंटिंग के चांसेस रहते हैं, उनको इसमें इंक्लूड किया जाता है। एम यही रहता है कि भाई जो आपके नेशनल पार्क हो गए, वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी हो गई, उसमें ह्यूमन एक्टिविटीज या क्या किसी भी दूसरी प्रकार की एक्टिविटीज का नेगेटिव इम्पैक्ट ना पड़े। और भाई ये प्रोटेक्टेड एरियाज का पर्पस कैसे पूरा होगा? अगर यहाँ पर कहा जा रहा है, अगर यहाँ पर नकारात्मक प्रभाव का यहाँ पर प्रदा-, प्रभाव पड़ेगा चीज़ों पर, तो यहाँ पर क्या हमारे स्पीशीज प्रोटेक्टेड रह पाएंगे? नहीं। तो इसी वजह से जहाँ पर यह देखा जाता है कि कोई दिक्कतें नहीं, जैसे इसके आसपास गांव वगैरह बसे थे तो ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिल रहा था, तो इसी के अंतर्गत इसको इको सेंसिटिव जोन में क्या कहा जा रहा है, ट्रांसफर कर दिया जा रहा है। इको सेंसिटिव जोन में यहाँ पर इसको ट्रांसफर कर दिया गया है, ये बात कही जा रही है। अब बार बार पढ़ रहे हो minister of environment forest and climate change, कौन है मिनिस्टर?
कौन है मिनिस्टर आपके? Minister of environment forest and climate change. और क्या इनके पास कोई और मंत्रालय, क्या इनके पास कोई और मंत्रालय? भाई फटाफट से बताना है, क्या इनके पास कोई और मंत्रालय होता है या नहीं होता है, क्या होता है या नहीं होता है, बताते चलना। गुड मॉर्निंग भाई कविंद्र अक्की, फटाफट से ज्वाइन करना है सेशन को। लाइक हो रहा है कि नहीं, सेशन लाइक होना चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा। और भैया यदि न्यूली ज्वाइंट हो तो सब्सक्राइब करके ही जाना। तो यहाँ पर जब तक यहाँ पर मिनिस्टर का नाम सोचो तब तक हम यहाँ उत्तराखंड के बारे में देख लेते हैं। भाई उत्तराखंड के बारे में क्या-क्या चीज़ें हमें पता है ये हम लोग देखते हुए चलते हैं, क्या-क्या बातें यहाँ पर पता है। ओके ओके, पार्वती का आ भी चुका है। ओके, तो क्या आ रहा है, पार्वती ने आंसर भी दिया, बाकी लोग भी भाई आंसर देते चलो। भाई उत्तराखंड की बात की जाए, उत्तराखंड की अगर यहाँ पर हम लोग बात कर लेते हैं तो 9 नवंबर, 9 नवंबर 2000, 9 नवंबर 2000, याद करो, याद करो, आपको पता था इसका स्थापना दिवस मनाया जाता है। वहीं अगर बात करी जाए, वहीं अगर बात करी जाए यहाँ के सीएम कौन है, सीएम कौन है यहाँ के, कौन है सीएम? त्रिवेंद्र सिंह रावत हैं। गवर्नर बेबी रानी मौर्य हैं, कौन है? तो यहाँ पे सीएम त्रिवेंद्र सिंह रावत नहीं है, यहाँ के सीएम है पुष्कर सिंह धामी, 11वें सीएम है और सबसे भैया कम उम्र के यंगेस्ट सीएम रहेंगे, ये बात भी याद रखनी है। गवर्नर कौन है? गवर्नर यहाँ के देखते हैं को मिलते हैं गुरमीत सिंह। कौन है गवर्नर? गुरमीत सिंह। ये नए नए अपॉइंटमेंट है और गवर्नर SSC जीडी में नए न्यूली अपॉइंटेड गवर्नर पूछे जा चुके हैं, इस वजह से देखते हुए चलना है। राज्यसभा की तीन, राज्यसभा की तीन और लोकसभा की कितनी, 5 सीटें यहाँ पर तुमको देखने को मिलेंगी। और इसके अलावा अगर बात की जाए तो यहाँ पर कहा जा रहा है, यहाँ पर कहा जा रहा है कि आपका यहाँ पर एल्पाइन मस्क डियर पशु होता है, पशु का जो नाम होता है वो बेटा होता है एल्पाइन, एल्पाइन मस्क डियर यहाँ पर पशु का नाम होता है। फिर अगर आपसे पूछ लें पक्षी हिमालयन मोनल होती है, क्या होती है पक्षी आपकी? हिमालयन मोनल होती है, हिमालयन मोनल यहाँ का पक्षी का कहा जाता है। और फिर आपसे पूछा जाए कि भैया फिश कौन सी होती है, मछली होती है गोल्डन महासीर, कौन सी होती है भैया? गोल्डन महासीर नाम की मछली होती है, गोल्डन क्या, गोल्डन महासीर नाम की मछली देखने को मिलती है। और फिर यहाँ पर आपसे पूछा जाए फूल होता है ब्रह्म कमल, फूल कौन सा होता है भाई? फूल होता है आपका ब्रह्म कमल नाम का फूल होता है, फूल होता है ब्रह्म कमल नाम का। और बूरन नाम के ट्री होते हैं, वृक्ष होता है बूरन, वृक्ष क्या होता है? बूरन नाम के वृक्ष होते हैं। बिल्कुल बिल्कुल भैया विद्याशालिनी फटाफट से बहुत अच्छे। तो आ, मैंने पूछा था आपके एनवायरमेंट मिनिस्टर, तो पार्वती ने और शालिनी ने बताया है आंसर यहाँ पर, शालिनी ने बहुत अच्छे बेटा 9 नंबर पूछे, बहुत अच्छे शालिनी। तो यहाँ पर भूपेंद्र यादव, क्या नाम है भाई? भूपेंद्र यादव नाम रहता है, क्या नाम रहता है? भूपेंद्र यादव रहता है, जो आपके यहाँ पर कौन है? एनवायरमेंट मिनिस्टर है। इनके पास और कोई मंत्रालय है? इनके पास कौन कौन सा मंत्रालय है? इसके अलावा याद रखना इनके पास एक मंत्रालय और है, minister of labour and employment भी यही है। इसी के साथ साथ ये आपके कौन कौन से हैं? Minister of labour and employment मंत्रालय भी इन्हीं के पास है, ये बात याद रखना। और environment forest and climate change यानी कि पर्यावरण मंत्री तो ये हैं ही, बहुत अच्छे पीके, ठीक है।
आगे बढ़ा जाए तो भाई कुछ एक आपको वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी, कुछ एक नेशनल पार्क के बारे में देखते हुए उसको चलते कुछ एक वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी फटाफट से भाई आंसर आना चाहिए मैक्सिमम, और सेशन लाइक हो रहा है, चैनल सब्सक्राइब हो रहा है तो बड़ी अच्छी बात है। कहा जा रहा है एक रेजोल्यूशन पास हुआ और कहा गया कि राजीव गांधी ओरांग नेशनल पार्क है, इसका नाम कर दो ओरांग नेशनल पार्क, इसका नाम कर दो ओरांग नेशनल पार्क। और ये कब हुआ, ये कहाँ पर ये पार्क देखने को मिलता है, सारी बातें बताते चलना। इसका नाम चेंज होने की बात की जा रही है, ये कहाँ पर देखने को मिलता है, फटाफट से बताते चलना कौन सी जगह है जहाँ पर इसका जिक्र हुआ है। और भाई पहले इसका नाम रहता था राजीव गांधी ओरांग नेशनल पार्क और नाम इसका पूरा पूरा भाई बदली कर दिया गया, नाम बदली कर दिया गया। क्या रहेगा आंसर, क्या रहेगा, फटाफट से बताते चलना। तो यहाँ पर आ रहा है, कोई नहीं बेटा, यहाँ पर आ रहा है आसाम बोल रहा है, कौन कौन बोल रहा है, option number D. Okay okay, good morning Kanha, बहुत अच्छे आज आपने ज्वाइन किया लाइव में। निकिता, कान्हा, ओके, पार्वती, शालिनी, ओके, अकरम, पीके। तो भाई आंसर रहेगा जो भी लोग ऑप्शन नंबर फोर कह रहे हो वो बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर फोर सही है भाई। असम में ये देखने को मिलता है, असम में ये देखने को मिलता है, जिसका नाम होता है आपका कौन सा नेशनल पार्क है ये, ये राजीव गांधी ओरांग नेशनल पार्क होता है। कौन सा होता है भाई, राजीव गांधी ओरांग नेशनल पार्क था। और यहाँ पर इनका नाम बदल दिया गया है और नाम क्या कर दिया गया है, ओरांग नेशनल पार्क कर दिया। कौन सा कर दिया गया भाई, ओरांग नेशनल पार्क। अब समझने चला, 1985 में एक सैंक्चुरी के रूप में आया था ओरांग नेशनल पार्क के बारे में समझो आगे एडिशनल पॉइंट। 1985 में बहुत अच्छे, शकील, प्रियंका, पी के, अकरम, शालिनी, पार्वती। तो 1985 में ये आया और ये किस प्रकार से आया, ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के नाम से आया। ये कैसे आया, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, क्योंकि तब ये नेशनल पार्क नहीं था, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के नाम से आया। 1992 में इसी ओरांग सेंचुरी का, 1992 में ये ओरांग सेंचुरी जो थी ना, ये ओरांग सेंचुरी जो थी इसका नाम कर दिया गया और इसको कर दिया गया Rajiv Gandhi wild life sanctuary. तभी इसका नाम बन गया 1992 में राजीव गांधी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। पर 1999 में यहाँ पर कहा गया, 1999 में यहाँ पर कहा गया कि यहाँ पर ओरांग जो ये सेंचुरी है, ये जो सेंचुरी है इसका नाम बदल के ओरांग नेशनल पार्क कर दो। ओरांग सेंचुरी नाम का कुछ रहेगा नहीं, अब इसको बदल के ओरांग नेशनल पार्क कर दो। फिर यहाँ पर जब फिर ओरांग नेशनल पार्क रहा, लेकिन 2001 में तरुण गोगोई की सरकार आई, 2001 में तरुण गोगोई गोगोई की सरकार आई और इन्होंने ही कह दिया कि अब इसका नाम राजीव गांधी, यहाँ पर राजीव गांधी ओरांग नेशनल पार्क रहेगा। लेकिन भाई हुआ क्या, अब यहाँ पर फाइनली फाइनली आपके कौन है, हेमंत बिस्वा शर्मा जी हैं। हेमंत बिस्वा शर्मा जी ने कहा देखो अब इसका नाम के आगे से राजीव गांधी का नाम दो हटा और इसका नाम सिर्फ क्या रहेगा, सिर्फ रहेगा ओरांग नेशनल पार्क। ये इसके बारे में पूरी पूरी बातें रही, ठीक है। सिक्किम भैया, सिक्किम में क्या देखने को मिला? कतली क्या है सिक्किम की? ये स्टेट फिश है भाई, सिक्किम की स्टेट फिश है कतली। असम के बारे में क्या जान रहे हो? जूडीमा राइस वाइन जान रहे हो, जूडीमा राइस वाइन जान रहे हो जब हम असम की बात कर लेते हैं। फिर उसके बाद अगर त्रिपुरा की बात करें तो भाई त्रिपुरा में आपने क्या देखा? बैम्बू के यहाँ पर आपने बैट वगैरह, बैट और स्टम्प्स पहली बार जहाँ बने थे वो त्रिपुरा ही था। फिर मेघालय में कौन सा चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल हो गया, चेरी ब्लॉसम हो गया। बारह डिस्ट्रिक्ट हो गए, बारह डिस्ट्रिक्ट में खलासी हिल्स याद आ रहा है, खलासी हिल्स याद आ रहा है। फिर आपका कह लो वरंगल हो गया और बारह डिस्ट्रिक्ट हो गए, खलासी हिल्स को भी यहाँ का डिस्ट्रिक्ट ऑफिशियली डिक्लेयर कर दिया गया। और भाई उत्तराखंड चाहे आप फर्नरी पार्क कह लो, सबसे बड़ा सबसे ऊंचा हर्बल पार्क कह लो, तो काफ़ी सारी चीज़ें पार्क वगैरह यहाँ पर आपको देखने को जो है अभी हाल ही में स्टैब्लिश हुआ था। और भाई उन्नीस नवंबर दो हज़ार को हमने उत्तराखंड का स्थापना दिवस भी यहाँ पर देखने को मिला। ये सारी बातें आओ देख लेते हैं, ठीक है। आगे बात की जाए, परम्बिकुलम टाइगर कंजर्वेशन फाउंडेशन को अर्थ गार्जियन अवार्ड दिया गया है। कौन सा, कौन सा? परम्बिकुलम के ऊपर दिया गया, ठीक है। काना उत्तराखंड, उत्तराखंड की अगर बात करें तो ये दो हज़ार में आया था, सन दो हज़ार में आया था। अब यहाँ आपसे पूछा जा रहा है ये परम्बिकुलम जो है इसको ये जो, ये जो टाइगर कंजर्वेशन फाउंडेशन है इसको दिया गया है अर्थ गार्जियन अवार्ड। अब आपसे पूछा जाए कि यही परम्बिकुलम इधर को किधर पर पे लोकेट है, ठीक है, किधर पर लोकेट है ये आपसे पूछा जा रहा है, प्रश्न आ रहा है किधर पर ये लोकेट है, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, तेलंगाना और तेलंगाना और आंध्र प्रदेश। फटाफट से बताते चलना। तेलंगाना का पोचमपल्ली, तेलंगाना का पोचमपल्ली भाई नाम लिख लो। वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन ने कहा है कि भैया टूरिज्म के लिए बेस्ट विलेज है ये, टूरिज्म के लिए क्या बेस्ट विलेज है ये, ये बात याद रखना। और भैया रुद्रेश्वरा टेम्पल या फिर रामप्पा टेम्पल ये यहीं पे है, और रामप्पा टेम्पल की अपनी इंपॉर्टेंस है। क्या इंपॉर्टेंस है? क्योंकि ये धोलावीरा के साथ, धोलावीरा तो फोर्टियथ है, ये धोलावीरा गुजरात में फोर्टियथ यूनेस्को की साइट है और वहीं ये थर्टी नाइन साइट है। भाई केरल, निकिता, कान्हा, अक्रम, कविंद्र, शालिनी, ओके बहुत अच्छे, आंसर बिल्कुल सही रहेगा, ये केरल में होगा, ये केरल में रहेगा आपका, ये बात याद रखना। केरल में सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल यहाँ पर ये नीति आयोग का sustainable development goal state ranking आई थी जिसमें केरल ने टॉप किया और गुड गवर्नेंस में भी केरल टॉप में रहा है। और अगर state efficiency, state energy efficiency में कोई टॉप में रहा है तो वो आपका कर्नाटक ही है, वो आपका कर्नाटक ही है। पहला नेशनल पार्क भारत का जिसने सैटेलाइट फोन इक्विप करें, सैटेलाइट फोन भैया बीएसएनएल द्वारा ये करा गया, बीएसएनएल ने ये मदद की है। और सैटेलाइट, सैटेलाइट जी हाँ सिल्क साड़ी के लिए सैटेलाइट फोन के लिए कौन सा नेशनल पार्क आपको देखने को मिलेगा? और भाई सैटेलाइट फोन जल्दी जल्दी आपको नॉर्मल नहीं मिलेंगे, ये आपको कैसे मिलेंगे? ये आपको आर्मी वगैरह में देखने को मिलेंगे। और अगर आपसे यहाँ पर ये पूछा जा रहा है कि ये जो अब सैटेलाइट फ़ोन है भाई ये कर रहा कहाँ पर बेटा आपको देखने को मिलेंगे, कौन सा रहेगा, तो भैया ये रहेगा काजीरंगा। बहुत अच्छी, ये क्या रहेगा, काजीरंगा नेशनल पार्क रहेगा, काजीरंगा। चाहे यहाँ पर रायमोना, देहिंग पटका ये नए डिक्लेयर हुए थे दोनों के दोनों नेशनल पार्क, दोनों दोनों कहाँ है, ये सब असम में, ठीक है, ओके। यहाँ पर याद रखना ये सब कहाँ है, असम में है, ये बात याद रखना, ये सारे के सारे असम में होते हैं। और आंसर रहेगा बीएसएनएल के द्वारा, बिल्कुल अकरम, निकिता, कविंद्र, पीके, पार्वती, शालिनी, बहुत अच्छे याद रखना। कदुवेली वेटलैंड को कहा गया, कदुवेली वेटलैंड को कहा गया। अब ये सोलहवीं बर्ड सेंचुरी होगी इस स्टेट की, किस स्टेट की ये आपको बताना है, किस स्टेट की, ये सिक्सटीन्थ नंबर की यहाँ पर पक्षी अभ्यारण्य रहेगा, सोलहवें नंबर का पक्षी अभ्यारण्य रहेगा, कौन से स्टेट का ये आपको बेटा बताते हुए चलना है, उड़ीसा, तमिलनाडु। और इससे एक मुझे वेटलैंड ही बोला है तो एक हैदरपुर वेटलैंड ले आता रहा है, ये हैदरपुर वेटलैंड किधर है, ये हैदरपुर वेटलैंड किधर है और ये न्यूज़ में क्यों रहा, ये न्यूज़ में क्यों रहा, ये बताते हुए चलना। तो पहले तो इसका आंसर आएगा, इसका आंसर आना चाहिए। और यहाँ पर निकिता कह रही, कान्हा कह रही, ओके, पार्वती, ओके, शालिनी, कविंद्र, याद रखना ऑप्शन नंबर टू का यह तमिलनाडु का आपको काजुवेली वेटलैंड है जिसको कहा गया भैया हम इसको डिक्लेयर कर देंगे सोलहवां पक्षी अभ्यारण्य इस जगह का, यानी कि तमिलनाडु का। अब तुमसे पूछा जा रहा है यहाँ पर एक हैदरपुर वेटलैंड है, अब ये हैदरपुर वेटलैंड न्यूज में क्यों रहा है, क्योंकि ये आपका किसी स्टेट की नाइन्थ रामसार साइट है, नाइन्थ रामसार साइट है और ये आपकी नाइन्थ रामसार साइट है। और अगर आपसे पूछा जाए कहाँ की नाइन्थ रामसार साइट है, भैया उत्तर प्रदेश की। और यदि बात की जाए 47 रामसार साइट पूरे भारत की हो चुकी हैं, और आपसे पूछा जाए कहाँ पर, तो ये आपको बिजनौर में देखने को मिलेगा, उत्तर प्रदेश, बिल्कुल सनी, ओके, ये आपको यूपी यानी कि बिजनौर के आसपास आपको देखने को मिलेगा। अगला, अगला कंफ्यूज मत होना, देखो क्या हो रहा था, इनका नाम बड़ी जोरों शोरों से आता, जनरल मनोज मुकुंद नरवाने नाम है, जोरों शोरों से इनका नाम आ रहा था कि ये सीडीएस बन सकते हैं, फोर्ट रनर है, पर अभी जब तक सीडीएस ऑफिशियली अकाउंट नहीं अपॉइंट नहीं हुए हैं तब तक एक डिक्लेरेशन आ गया। और इन्होंने कहा जैसे पुराना सिस्टम चलता था कि एक कमेटी को, और जो जो बंदा सी सीडीएस होता है, देखो एक नई पोस्ट आई थी चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, और जो भी सीडीएस होता है ना, यही इस चीफ का, यही जो है यहाँ पर इस स्टाफ कमेटी का हेड ऑटोमेटिकली परमानेंट हेड हो जाता है इस स्टाफ स्टाफ कमेटी का, ये जो डिफेंस स्टाफ कमेटी का परमानेंट हेड हो जाता है, ये पोस्ट हो जाती है। तो जैसे ही भाई बिपिन रावत जी का, जैसे ही बिपिन रावत जी का निधन हुआ तो ये दोनों पोस्ट एम्प्टी हो गई, ये भी एम्प्टी हो गई, ये भी एम्प्टी हो गई। तो जब तक कहा जा रहा है हम इनका ऑफिशियल अपॉइंटमेंट नहीं करते हैं, सरकार कह रही है, तब तक यहाँ परमानेंट ये जो स्टाफ कमेटी है, चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी, इसको भर दो, इसको भर दिया जाए। तो यहाँ पर यही डिक्लेरेशन आया है कि जो है जनरल नरवणे यानी कि मनोज मुकुंद नरवणे ये चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के अध्यक्ष के रूप में कार्यभार संभालेंगे। क्या है ये कमेटी, क्यों बनाई गई, कब बनाई गई और क्यों भाई सीडीएस आने से पहले यही कमेटी के मदद से काम चलता था। आओ देखते हैं इसके बारे में बात। तो कहा जा रहा है क्योंकि ये जो गैप हो रहा है ना, जब अरेंजमेंट नहीं हो पा रहा, अपॉइंटमेंट नहीं हुआ अभी तक ऑफिशियल नए सीडीएस का, क्योंकि जनरल बिपिन रावत जी का आपको पता है कि एक हेलीकॉप्टर से हाल ही में रशियन हेलीकॉप्टर से इनका क्रैश, उनसे निधन हो गया। तो सेंटर ने कहा है कि जो पुराना सिस्टम था ना, पुराना सिस्टम था उसको फॉलो किया जाए और इसी के अंतर्गत इन्होंने chief army chief Manoj Mukund Naravane ji को चेयरमैन बना दिया चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी का। ये जो ओल्ड सिस्टम था, ये सीडीएस का जो ये पोस्ट है इसके आने से पहले था, दो साल पहले थे ये तक ये पोस्ट ये चल रहा था। और यहाँ पर कहा गया जो सीनियर मोस्ट चीफ होता है ना वो टेक ओवर करता है chairman chief of staff committee का, और वही इसमें आर्मी, नेवी और एयरफोर्स में जो भी बातें होती हैं, जो भी बातचीत होती है उसको देखते हुए चलता है और वो यहाँ पर इनको में बेटर तालमेल बैठाने में मददगार होता है। अब सीडीएस की पोस्ट 2019 में क्रिएट हुई थी, ये मार्क कर लेना किसके रिकमेंडेशन पे भाई, ये मार्क कर लेना, जो ये पॉइंट लिख रहा है ना इंपॉर्टेंट है। ये कहा जा रहा है जो ये सीडीएस 2019 में डिक्लेयर हुई एक पोस्ट, ये एक कमेटी थी, डिफेंस एक्सपर्ट कमेटी थी, जो हेड किया था lieutenant general D B Shekatkar. D B Shekatkar ji ने कमेटी लीड की थी, जिसके अंतर्गत ये कहा गया था कि भाई यहाँ पर बोल दिया गया था कि यहाँ पर कुछ चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जैसा हमको कुछ चाहिए या कुछ ऐसी पोस्ट आने को आपको देखने को मिली थी। अब आगे ये कहानी हुई कि गवर्नमेंट ने जब ये पोस्ट बना दी तो यहाँ पर इन्होंने कहा कि यही जो सीडीएस होंगे, जो नई पोस्ट बनी चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, यही यहाँ पर मिलिट्री अफेयर्स का जो डिपार्टमेंट है ना, इसी के अंतर्गत जो एक कमेटी बनी ना उसके भी परमानेंट हेड हो जाएंगे। और इन्होंने यही कहा था कि ये परमानेंट चेयरमैन होंगे सीडीएस इस existing chief of staff committee के। इसका अस्तित्व नहीं बंद किया था, पर अब जो ये नए सीडीएस आए थे इनको परमानेंट हेड बना दिया था इसका, और ये बात इसके अंतर्गत कही गई। लेकिन जब तक ऑफिशियल अपॉइंटमेंट किसी भी चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ में किसी का भी ऑफिशियल अपॉइंटमेंट, हालांकि फोर्थ रनर भी नरवाने जी ही हैं, इन्हीं का भी नाम आ रहा है कि यही बनेंगे, तो कहा जा रहा है कि जब तक ये नहीं हो रहा तब तक इस पुराने सिस्टम को फॉलो करो। और इस क्योंकि सबसे पुराने आपके आर्मी चीफ ही होते हैं, इस वजह से नरवाने जी को ही यहाँ पर कर दे, कर डालो अपॉइंट, ये कहा गया है, ये कहा गया है, ठीक है। तो अब यहाँ पर किसकी बात हो रही है, इंडियन आर्मी की बात हो रही है, इंडियन आर्मी की बात हो रही है। तो भाई इंडियन आर्मी के बारे में क्या जानते हो, इंडियन आर्मी के बारे में भाई क्या जानते हो, फटाफट से बताते चलना, क्या बात जानते हो, क्या क्या चीज़ें। तो भाई यहाँ पर 1950 में, 1950 की स्थापना हुई है, है ना। और यहाँ पर कहा जा रहा है कि पहले ये नाइनटीन 1895 के समय ब्रिटिश इंडियन आर्मी कही जाती थी, पर ऑफिशियली 1950 में ये फिर उसके बाद अपने भारतीय आर्मी के रूप में नजर आई। फिर उसके बाद बात करी जा रही है यहाँ पर कब मनाया जाता है, तो 15 जनवरी को आर्मी डे मनाया जाता है, 15 जनवरी को आर्मी डे मनाया जाता है। इसके अलावा बात की जाए तो भैया अगर यहाँ पर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है तो ये जनरल मनोज मुकुंद नरवाने, कौन है भैया? एम एन नरवाने यहाँ के चीफ हैं, ये बात याद रखना, ठीक है, ये बात रखना। आगे बढ़ी जाए तो भैया एनसीसी ने अब मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने एक और काम किया। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने, ये तो ये कमेटी हो गई ना, ये तो स्टाफ कमेटी हो गई, ये बात याद रखना, जितने भी पॉइंट बताएं सारे के सारे इंपॉर्टेंट है भाई। सेशन एक बार लाइक करना है, सेशन क्या करना है, लाइक करना है। अब मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने एक हाई लेवल कमेटी बनाई थी नेशनल कैडेट कॉर्प्स के लिए, और ये कमेटी को लीड कौन करने आ रहा है, इस कमेटी को लीड कौन करने आ रहा है, एनसीसी के लिए एक कमेटी बनी थी, इसको लीड कौन करने आ रहा है, अक्रम, शालिनी, ओके, कविंद्र, निकिता, पार्वती, काना, बहुत अच्छे, ठीक है। F S S A I बिल्कुल आदित्य, बिल्कुल अभी ले आएंगे, इसके बाद वाली न्यूज़ के बाद तुम्हें ले आएंगे एफ एस एस ए आई के बारे में, ठीक है। अच्छा फूड सेफ्टी भाई याद आ गया ना, फूड सेफ्टी इंडेक्स लाया जाता है, बिल्कुल यही लाते हैं, तो अभी बताएंगे, पहले ये देख लेते हैं। तो भैया बात करी जाए, बात करी जाए आंसर क्या रहेगा, बैजयंत पांडा भाई, बैजयंत पांडा ये एनसीसी के द्वारा कमेटी बनी थी, वही एनसीसी जिसके अब कोई गुरमीत पाल सिंह या मैं क्या मैं गुरबीर पाल सिंह नाम के इनके क्या हेड है, और अगर हेड है तो एक थम्स अप लाइक करते चलो, ठीक है। तो यहाँ पर अजीत डोभाल, अजीत डोभाल कौन है भैया, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर है। और वहीं अजय कुमार की बात करें तो कौन है, सचिव है, कौन है, रक्षा सचिव है, कौन, रक्षा सचिव है आपके ये, ये बात याद रखना। और यहाँ पर बैजयंत पांडा इस कमेटी के हेड बने थे, बैजयंत पांडा हेड बने थे। डीआरडीओ ने कहा था हम शाफ्ट टेक्नोलॉजी लाएंगे जी, डीआरडीओ ने कहा था हम शाफ्ट टेक्नोलॉजी लाएंगे। इस शाफ्ट टेक्नोलॉजी का मतलब समझ लो, कभी आंसर याद करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। फाइटर जेट्स को खतरे से बचाने के लिए शाफ्ट टेक्नोलॉजी को लाया जाता है, और जिनके लिए इसको लाया गया वो आपके लिए इंडियन एयरफोर्स रहेंगे, वो आपके लिए इंडियन एयरफोर्स रहेंगे। फाइटर जेट की बात करी जाए नहीं इसलिए। अब एयरफोर्स भैया विवेक राम चौधरी जी, विवेक राम चौधरी जी कौन है इसके, इसके आपके चीफ हैं, ठीक है। और एयरफोर्स डे अभी हमने 8 अक्टूबर को मनाया भी था, एटी नाइन्थ वाली एनिवर्सरी थी, ध्यान से एडिशनल पॉइंट, एटी नाइन्थ वाली एनिवर्सरी थी बिल्कुल। इंडियन नेवी भैया R Hari Kumar, R Hari Kumar, navy day, navy day मुझे नहीं पता कब, 4 दिसंबर को मनाया जाता है। यह इंडियन भारतीय तटरक्षक बल क्या नाम होता है, के क्या नाम है, के नटराजन, के नटराजन, कृष्णा स्वामी नटराजन इसके हेड होते हैं। और क्या यहाँ पर कोस्ट गार्ड डे कब मनाया जाता है ये बताते चलना। तो यहाँ पर याद करना कि अगर कोस्ट गार्ड डे पूछ लिया जाए तो ये आपका मनता है कब, कौन सा वाला फरवरी को मनता है, तो ये आपका कोस्ट गार्ड डे अगर बात की जाए तो ये आपका 1 फरवरी को, 1 फरवरी या 2 फरवरी, फटाफट पता चला, 1 फरवरी को मनता है, ठीक है, एक फरवरी को कोस्ट गार्ड डे मनता है, बिल्कुल ये बात याद रखना। बिल्कुल अकरम, काना, शालिनी, पी के, निकिता, ओके, सुप्रियांशु, बहुत अच्छे, इसी तरीके से आने चाहिए। और सेशन लाइक हो रहा है कि नहीं, सेशन लाइक हो रहा है कि नहीं। अब काफी टाइम बाद एक एक्सरसाइज और डिस्कस कर लेते हैं। वही शेयर्ड डेस्टिनी नाम की एक एक्सरसाइज थी और आयरनी है कि पीस मेकिंग एक्सरसाइज थी जिसमें दो देश आपके ऐसे थे जो बिल्कुल भी पीस वाले नहीं, कौन से भाई, चीन और पाकिस्तान, ठीक। तो ये बेसिकली क्या था, पीस कीपिंग एक्सरसाइज थी जिसका नाम था शेयर्ड डेस्टिनी 2021। पहली बात सुन लो, इसका भारत पार्ट था कि नहीं, तो इसका भारत पार्ट बिल्कुल भी नहीं था, भारत पार्ट बिल्कुल भी नहीं था। और कहा जाए तो यहाँ पर कौन कौन से देश पार्ट थे, कौन कौन से, गुड मॉर्निंग सुप्रियांशु, कौन कौन से देश इसके पार्ट थे ये बताते चलना, कौन कौन से देश इसके पार्ट थे ये बताते चलना। तो इसके पार्ट थे China, Mongolia, China, Mongolia, Thailand plus Pakistan, plus Pakistan. तो उपर्युक्त सभी इसके पार्ट थे, उपर्युक्त सभी, बिल्कुल काना निकिता बहुत अच्छे, उपर्युक्त सभी इसके पार्ट थे, ये बात याद रखना। भाई F S S A I का मतलब समझ लो, ठीक है। F S S A I का मतलब होता है food safety and standard authority of India, यही लाते हैं food safety and standard authority of India and standard authority of India. और यही आपके लिए कौन लाते हैं, फूड सेफ्टी इंडेक्स भी यही लोग लाते हैं, ठीक है, यही लोग आपका फूड सेफ्टी इंडेक्स लाते हैं, जिसकी स्थापना किसके अंतर्गत आता है, ministry of health and family welfare के अंतर्गत आता है, ये मत भूलना, ये आपको कंफ्यूज कर ले जाएगा question. Ministry of consumer affairs कर रहे होगे ना, अगर आप कंज्यूमर अफेयर्स ना कराना फूड का नाम सुन के, ठीक है, तो ministry of health and family welfare के अंतर्गत ये आता है। और अगर बात की जाए F S S food safety and standard act 2006 के अंतर्गत इसका ये आता है, कौन सा, food safety and food safety and standard standard act 2006 के अंतर्गत आता है। और फूड सेफ्टी से रिलेटेड जो भी चीज़ें, फूड सेफ्टी से रिलेटेड जो भी यानी कि नियंत्रण करना है किसी भी चीज़ में तो वो बताता है। फूड सेफ्टी रहेगी तो पब्लिक हेल्थ रहेगी, इसलिए ये हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर मंत्रालय के अंतर्गत ऑफकोर्स आपका आता है। अगस्त 2008 का समय था जब इसकी स्थापना कर दी गई, अगस्त 2008 का समय था जब इसकी स्थापना कर दी गई। और एडिशनल पॉइंट, हेडक्वार्टर कहाँ है भैया, नई दिल्ली है, हेडक्वार्टर नई दिल्ली है। और तुमसे पूछा जाए इसके चेयरपर्सन है राजेश भूषण, कौन है भैया, चेयरपर्सन की बात की जाए तो इसके चेयरपर्सन है आपके राजेश भूषण, लिख लेना कहीं, राजेश भूषण है। और अगर आपसे पूछ लिया जाए कि भाई सीईओ कौन है, सीईओ कौन है, तो सीईओ इनके हैं अरुण सिंघल, जिनका अपॉइंटमेंट हुए ज्यादा टाइम हुआ नहीं है। अरुण सिंघल जिनका अपॉइंटमेंट हुए ज्यादा टाइम हुआ नहीं, यानी कि पिछले साल या इस साल के बीच में हुआ था, पर अरुण सिंघल यहाँ पर इसके आपके करंट सीईओ हैं एफएसएसएआई के। ये बात स्टार मार्क कर लो, ठीक है। मैंने तो दोनों ही पोस्ट बता दी, क्या क्लियर है, क्या क्लियर है, जिसने भी पूछा था बेटा अभिषेक ने पूछा था, I hope so आपके क्लियर होगा, I hope so clear होगा। आगे बढ़ा जाए नेक्स्ट। अच्छा एक एक्सरसाइज है, देखो आज थोड़ा पुराने पे चलते हैं, थोड़ा फ्लैशबैक पे चलते हैं। एक एक्सरसाइज है T T X twenty twenty one, T T X 2021, ठीक है। तो भाई यहाँ पर कहा जा रहा है ये जो एक्सरसाइज आपकी थी ये कौन-कौन से देश के बीच में, फटाफट से भाई जवाब आना चाहिए और सेशन लाइक हो रहे हैं, जो है हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ठीक है, लाइक होना चाहिए। तो कहा जा रहा है एक डिफेंस ऑफिशियल थे टॉप इंडिया, श्रीलंका और कौन से एक देश थे जिन्होंने एक एक्सरसाइज थी trilateral, trilateral table top exercise कही जाती है। टी टी एक्स का मतलब होता है ट्राइलैटरल टेबल टॉप एक्सरसाइज, यानी कि ये जो एक्सरसाइज होती है मरीन के जितने भी क्राइम्स है, नारकोटिक्स वगैरह से रिलेटेड, ये सब इनको देखती है। और इसके अंतर्गत कौन-कौन से देश थे जो यहाँ पर इसमें पार्टिसिपेट किए, इंडिया, श्रीलंका और मालदीव। इंडिया, श्रीलंका और मालदीव ने इसमें पार्ट किया था टी टी एक्स 2021 में। मैंने बताया क्यों होती है। और अगर बात की जाए, बात की जाए, अ, यहाँ पर ये इन तीन देशों के बीच होती है। वहीं आपसे मालदीव ही वो देश है जिसके साथ ई कुवरिन देखने को मिली। वाइट शिपिंग पे एक एग्रीमेंट हुआ था भारत का, वाइट शिपिंग पे ओमन के साथ, कल डिफेंस न्यूज में बताया था। और ओमन के साथ भाई नसीर अल बहर नाम है, नसीर अल बहर, ये याद रखना। I hope clear है। मालदीव से बेटा ये <clears throat> कुछ दो तीन महीने पहले की है, ठीक है। ये आपका आंसर रहेगा, अ, यहाँ पर क्या, मालदीव, श्रीलंका, इंडिया और मालदीव। अगली न्यूज पे आओ भैया, फाउंड एक इंडेक्स आ गया, foundational literacy India and numeracy index. क्या है? Foundational literacy index and numeracy. Paschim Bengal ने फाउंडेशनल लिटरेसी इंडेक्स और संख्यात्मक में बड़े राज्यों में शीर्ष पर है, बड़े राज्यों में टॉप है वेस्ट बंगाल। अच्छा, इसमें कई कैटेगरीज पे आई थी, इसमें कई क्यों आया, किन के लिए रैंकिंग आई थी, क्या आया था, और सारी बातें बताते हुए चलते, क्यों आया था, किन के लिए ये रैंकिंग आपको देखने को मिली, ये सारी बात जरूर से डिस्कस करते हुए चलते हैं। ये सारी बात आपकी जरूर से एक बार देखते हुए चलते हैं क्या बात कही गई। तो आओ देख लेते हैं। तो पहले तो कहा गया कि ये रिपोर्ट किसने रिलीज की, ध्यान देना, ध्यान देना भाई, सब ध्यान से पढ़ो। Index on foundational literacy and numeracy कहा गया, फाउंडेशनल लिटरेसी एंड न्यूमरेसी पर सूचकांक आया। इस पर रिपोर्ट आई किस पर, इंस्टीट्यूट फॉर कॉम्पिटिटिवनेस। किसने प्रिपेयर की थी रिपोर्ट? इंस्टीट्यूट फॉर कॉम्पिटिटिवनेस ने, अ, इसको रिपोर्ट रिलीज की थी, अ, प्रिपेयर की थी। और इस रिपोर्ट को रिलीज जो किया था ये थे आपके economic advisory council to prime minister chairman Bibek Debroy ji ने इसको रिलीज किया था। तो भाई अगर कहा जाए तैयार किसने किया था, तो प्रतिस्पर्धा के लिए संस्थान है उसने तैयार किया था, इंस्टीट्यूट फॉर कॉम्पिटिटिवनेस है। वहीं आर्थिक सलाहकार प्रदि-, अ, परिषद द्वारा प्रधानमंत्री, अ, के जो है यहाँ पर प्रधानमंत्री के ये जो आर्थिक, अ, सलाहकार हैं, तो आर्थिक सलाहकार हैं उन्होंने जो है जो चेयरमैन है जिनका नाम है बिबेक देबरॉय, इन्होंने रिलीज कर डाला था इस इंडेक्स को। फिर कहा जा रहा है इंडेक्स का एम क्या था, जो भी लर्निंग है पूरे के पूरे देश में, जो भी लर्निंग है किनके लिए, ऐसे बच्चे जो 10 वर्ष से कम है भारत में, उनसे रिलेटेड जो भी लर्निंग है, जो भी चीज़ें हैं, उनकी बात इस इंडेक्स में की गई। और इसके अंतर्गत इन्होंने 4 कैटेगरी में रैंकिंग ला डाली, large state, small state, north east और यूनियन टेरिटरी। तो चार कैटेगरी में बड़े राज्य, छोटे राज्य, पूर्वोत्तर और केंद्र शासित प्रदेश, ये चार रैंकिंग इसके अंतर्गत आई। क्या रैंकिंग आई, क्या बात की गई, आओ देखते हुए चलते। तो अगर बात की जाए बड़े स्टेट्स में तो भैया वेस्ट बंगाल आपका टॉप पे रहा और कहा जाए वेस्ट बंगाल टॉप पे रहा, यानी कि जो 10 वर्ष से कम के बच्चे तो इनके लिए जो लर्निंग है वो यहाँ पर बेस्ट है वेस्ट बंगाल में, बड़े स्टेट में। इसी बड़े स्टेट में बिहार सबसे बॉटम में रहा, जो मार्क करें रखना। तो यहाँ पर अगर वेस्ट बंगाल की बात की जाए तो इसमें लार्ज स्टेट कैटेगरी में इसने टॉप किया है, और अगर बात की जाए लार्ज स्टेट कैटेगरी में जो बॉटम पे रहा है वो बिहार रहा है। स्मॉल स्टेट में ऑफकोर्स केरल ने कहा है कि फर्स्ट पोजीशन पे हम, और झारखंड ने कहा है कि ये वर्स्ट परफॉर्मर है। कब? अगर स्मॉल स्टेट्स की बात करी जाए। वहीं यूनियन टेरिटरी और नॉर्थ ईस्ट में देखा जाए तो यूनियन टेरिटरी में भैया लक्षद्वीप सबसे टॉप में रहा और नॉर्थ ईस्ट पूर्वोत्तर में मिजोरम सबसे टॉप पे रहा। वहीं लद्दाख की बात की जाए तो यहाँ पर यूनियन टेरिटरी केंद्र शासित प्रदेश में सबसे नीचे रहा और अरुणाचल प्रदेश यहाँ पर नॉर्थ ईस्ट पूर्वोत्तर कैटेगरी में बॉर्डर में अरुणाचल प्रदेश देखने को मिला। ये पॉइंट क्लियर है कि नहीं? ये पॉइंट क्लियर है कि नहीं? ये पूरी रैंकिंग आपके लिए दी गई थी, ये पूरी रैंकिंग दी गई थी। क्या ये रैंकिंग इंपॉर्टेंट है भैया? बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने क्या क्या बताया, लार्ज स्टेट में टॉप बॉटम, स्मॉल स्टेट में टॉप बॉटम, यूनियन टेरिटरी में टॉप बॉटम और आपका केंद्र शासित प्रदेश में टॉप बॉटम कौन रहा, ये सारी बातें याद रखनी है। भैया पश्चिम बंगाल कौन है भैया? पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल किनके अंडर है? इनकी जो सीएम है ये वही है जो आपकी एक लिस्ट में आई थी, जो आपकी लिस्ट में आई थी इंस्पिरेशनल पीपल की टॉप हंड्रेड पीपल की लिस्ट में आई थी। और इनका नाम क्या है? इनका नाम याद रखना, इनका नाम रहेगा भैया यहाँ पर ममता बनर्जी मैडम। सीएम कौन है भाई? ममता बनर्जी, ममता बनर्जी मैडम यहाँ की कौन है? सीएम है। गवर्नर जगदीप धनखड़, क्या नाम है गवर्नर का? जगदीप धनखड़ नाम है यहाँ के जो गवर्नर होते हैं। फिर उसके बाद भाई बताते चलना, फिर उसके बाद पता चलना ऑफ कोर्स कोलकाता इसका कैपिटल होता है और लार्जेस्ट सिटी भी भाई कोलकाता होती है। लोकसभा की कितनी बयालीस सीट और राज्यसभा की सोलह सीटों के साथ ये रहता है। और अगर बात की जाए तो जनसंख्या में इसकी जो है रैंक ज्यादा कुछ पीछे नहीं है, चौथे स्थान पर है, यूपी टॉप में और चौथे पर पश्चिम बंगाली रहता है, ठीक है। अब बात की जाए पशु के नाम की तो पशु का नाम भैया फिशिंग कैट है, ठीक है। पशु का नाम आपका फिशिंग कैट रहता है, फिशिंग कैट रहता है। वहीं यहाँ पर अगर बात की जाए पक्षी की तो व्हाइट थ्रोटेड किंगफिशर, क्या नाम होता है भैया? व्हाइट थ्रोटेड किंगफिशर नाम होता है, व्हाइट थ्रोटेड किंगफिशर यहाँ पर पे ये इसका नाम होता है। और फिश का नाम होता है क्या? फिश का नाम होता है भाई आइलिश नाम होता है फिश का। और फूल होता है, फूल होता है बेटा नाइट फ्लावरिंग जैस्मिन होता है, नाइट फ्लावरिंग जैस्मिन यहाँ का फूल होता है। कौन सा फूल होता है? जैस्मिन। और ट्री जो पेड़ होता है वो होता है चाटिम ट्री, ट्री होता है यहाँ पर जो नाम होता है चाटिम ट्री, और ये आपका यहाँ का स्टेट ट्री कहलाता है, ये बात याद रखना। ओके, नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन अवार्ड भाई कौन सा राज्य लेगा? फटाफट से नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन अवार्ड कौन सा राज्य ले गया? नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन डे भी बता दो भैया, डे भी बता दो। तो जो ये राज्य लेगा जल्दी से बताओ। सेशन लाइक हो रहा है आज, सेशन बढ़ गया भैया, तेजी से लाइक नहीं हो रहा, जल्दी से लाइक करो, जल्दी से लाइक करो सेशन को। और अगर बात की जाए, अगर बात की जाए यहाँ पर, अगर, अगर आपसे बात की जाए यहाँ पर या क्या बात करी जा रही है आगे की, तो बोला जा रहा है इसका जो है आंसर क्या आ रहा है फटाफट से। जी हाँ बेटा, वेस्ट बंगाल, सुंदरबन वेस्ट बंगाल, ठीक है। तो यहाँ पर राजस्थान आंसर रहेगा बेटा। कर्नाटक की स्टेट एनर्जी एफिशिएंसी में टॉप रहा था, स्टेट एनर्जी एफिशिएंसी में कर्नाटक टॉप में रहा था, पर नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन अवार्ड ये मिला राजस्थान को, ये मिला राजस्थान को। कंफ्यूज मत होना, तो दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है यहाँ पर। तो दो यहाँ पर अवार्ड मिले। यहाँ पर अगर बात की जाए तो राजस्थान को नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन अवार्ड दिया गया और कर्नाटक को स्टेट एनर्जी एफिशिएंसी में टॉप रहा, ये बात याद रखनी। कर्नाटक बेटा सुप्रियांशु, निकिता, जो भी कर्नाटक है कंफ्यूज मत होना। और ये किस उपलक्ष्य में अवार्ड डिक्लेरेशन होते हैं? 14 दिसंबर को, जब आपका यह नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन डे होता है। ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी द्वारा यह दिन मनाया जाता है। यूनेस्को की आपकी यहाँ पर अमूर्त सांस्कृतिक विरासत सूची में इनमें से कौन सी चीज आई थी भैया? और ये जो आया था ना, ये भाई कोलकाता में यहाँ पर जिसकी पूजा फेमस होती है, जो यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत में आपको देखने को मिला। भाई सभी लोग देखते चलो क्या आंसर होना चाहिए और बताते चलो क्या आंसर होना चाहिए। ये अमूर्त विरासत में यूनेस्को की कौन आया लेटेस्ट में? छठ पूजा, रथ यात्रा, लक्ष्मी पूजा, गणेश पूजा या दुर्गा पूजा। और यहाँ वेस्ट बंगाल के नाम से आपको दुर्गा पूजा याद रखना है, क्योंकि भैया यहाँ पर यही हैं जिनकी जो है, अ, यहाँ पर दुर्गा पूजा यहाँ पर इंटैंजिबल कल्चरल हेरिटेज में यहाँ आपको देखने को मिला। बिल्कुल बिल्कुल निकिता, शालिनी, कान्हा, ओके, रूपा, पार्वती, बहुत अच्छे बहुत अच्छे, यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर है। फिर यहाँ पर आत्मनिर्भर भारत रोजगार यो, रोजगार योजना, आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना भैया कौन सा स्टेट यहाँ पर, यहाँ पर कौन सा स्टेट में कहा है सबसे ज्यादा बेनिफिशियरी है, कौन सा स्टेट ने कहा है सबसे ज्यादा बेनिफिशियरी है, ये बताते हुए चलना है। तो इन्होंने कहा था कि भाई आत्मनिर्भर भारत यो-, रोजगार योजना में कौन सा स्टेट बोला गया भाई, कौन सा स्टेट बोल गया, बिल्कुल जय माता दी भाई, बताते चलो कौन सा स्टेट रहा आत्मनिर्भर भारत रोजगार, रोजगार योजना में टॉप, यानी कि यहाँ पर सबसे ज्यादा बेनिफिशियरी रहे। फटाफट से बताते चलना। तो याद रखना यहाँ पर टॉप में जो आपका रहा वो रहा महाराष्ट्र। बिल्कुल बिल्कुल, कान्हा, पार्वती, कविंद्र, वर्षा, बहुत अच्छे। यहाँ पर बेटा महाराष्ट्र है आंसर, महाराष्ट्र, कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है।
उत्तर प्रदेश नहीं है, यहाँ पर महाराष्ट्र है सबसे ज्यादा। उत्तर प्रदेश ने, अच्छा जो कंफ्यूज हो रहा है उत्तर प्रदेश, तुम क्यों कंफ्यूज हो रहे हो पता है? क्योंकि यहाँ पर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए इलेक्ट्रिक रजिस्टर्ड इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की भी यहाँ पर बोला गया था कि सबसे ज्यादा रजिस्टर्ड इलेक्ट्रिक व्हीकल्स ये यूपी में पाए जाते हैं। इसमें टॉप यूपी में रहता है, जहां पर तुम लोग का कंफ्यूज हो रहा है। ई पंचायती में भी यूपी है और यहाँ पर महाराष्ट्र टॉप में रहा है। गुजरात कहाँ टॉप में रहा है, गुजरात कहाँ टॉप में रहा है अभी बता देंगे, ठीक है। आईपीएफ गुजरात पहले तो आपके यहाँ पर एक लीड्स स्कीम थी, गिव मी अ मिनट। तो यहाँ पर अगर गुजरात की बात की जाए तो पहले तो मैन्युफैक्चरिंग आरबीआई ने कहा था सबसे बड़ा मैन्युफैक्चरिंग हब, अब ये हो चुका है गुजरात हो चुका है, पहले महाराष्ट्र था। पर सर्विसिंग में भी, सर्विस में अभी भी आपका आरबीआई ने कहा महाराष्ट्र ही टॉप में है। लीड्स की बात कर लो तो भी आपका गुजरात, और अभी एफएसएसएआई इन वालों की बात की ना, इन्होंने ही फूड सेफ्टी इंडेक्स लाए थे, यही फूड सेफ्टी इंडेक्स लाए थे, और इसी में टॉप भी भाई लार्ज स्टेट में गुजरात ही रहा था। उत्तर प्रदेश ई पंचायत में, ई पंचायत में पुरस्कार इनको मिला था उत्तर प्रदेश को, और साथ ही साथ ये यहाँ पर सबसे ज्यादा इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में भी यही देखने को मिले। IPF small smart policing index, smart policing index में अगर आपसे पूछा जाए कौन सा टॉप है, स्मार्ट पुलिसिंग इंडेक्स में आपसे पूछा जाए तो कौन सा टॉप है, फटाफट से बताते चलना। तो भैया स्मार्ट पुलिसिंग में आपका टॉप में आंध्र प्रदेश है, टॉप में आंध्र प्रदेश है, फिर सेकंड में आपका तेलंगाना, फिर असम है। स्मार्ट पुलिसिंग इंडेक्स आया था और ये बात आपको याद रखनी है, और इसमें आपका टॉप में आता है। इसी के अंतर्गत आपको डीजीपी कॉन्फ्रेंस की भी बात बताई गई थी जो लखनऊ में हुई थी, ये बात याद रखना। आंध्र प्रदेश बिल्कुल, केरल किसमें भैया, गुड गवर्नेंस में कह लो आपका, और सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल नीति आयोग आता है उसमें स्टेट्स की इंडेक्स में आता है। शालिनी काना, निकिता पार्वती, पी के और ओके सुप्रियांशु, बहुत अच्छी बात है। गोवा लिबरेशन डे 19 दिसंबर को मनाया जाता है। क्या है ये दिवस, आओ इसके बारे में बात कर लेते हैं, किस बारे में बात करते हैं। तो मोदी जी गए हैं गोवा लिबरेशन डे के सेलिब्रेशन को अटेंड करने में, और भाई इंडियन नेवी ने इसके अंतर्गत क्या है एक प्रोग्राम रखा है छोटा सा, इंडियन नेवी ने इसी के उपलक्ष्य में एक प्रोग्राम वगैरह कुछ रखा है, ठीक है। अब मोदी जी तो खैर काफी चीजों में काफी चीजें करी गई, उसमें देखने को मिले गोवा लिबरेशन डे। क्या है ये गोवा लिबरेशन डे, यहाँ पर 19 दिसंबर को मनाया जाता है। ये इसको स्टेटहुड डे से कंफ्यूज मत होना, ये वो दिन है जब पोर्तुगीज से के राज से भाई गोवा को आजादी मिल गई थी। आओ कहानी समझो। तो पहले तो 19 दिसंबर को यानी कि आज के दिन मोदी जी जा रहे हैं गोवा, क्योंकि गोवा लिबरेशन डे का सेलिब्रेशन है कहाँ पर, doctor Shyama Prasad Mukherjee stadium. Static static take away ले जाओ, डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्टेडियम जो कि गोवा में है, 3 बजे के आसपास यहाँ पे इसके सेलिब्रेशन होंगे, जहां पर ये आपको देखने को मिलेगा। अब प्राइम मिनिस्टर मोदी जी इसमें फेलिसिटेट करेंगे फ्रीडम फाइटर्स को और ऑपरेशन विजय के जो भी आपके वेटरन्स हैं। क्या है ये ऑपरेशन विजय, क्या है ये ऑपरेशन विजय, ये बताना है। तो गोवा लिबरेशन डे को सेलिब्रेट किया जाता है 19 दिसंबर को, क्योंकि इसी ऑपरेशन विजय की सक्सेस हुई थी, जिसकी वजह से इंडियन आर्म फोर्सेस ने यहाँ पर गोवा को पोर्तुगीज रूल से, गोवा को पोर्तुगीज रूल से यहाँ पर क्या किया था, आजाद कर दिया था।
आगे की बात की जाए तो भाई दो दो जगह हैं, एक है गोवा और एक है दमन एंड दीव लिबरेशन डे, ये मनाया जाता है 19 दिसंबर को हर साल गोवा में। गोवा लिबरेशन डे ये बताता है जो इंडियन आर्म फोर्सेस, वही बात की गई, और इंडिया कंप्लीटली फ्री हुआ यूरोपियन रूल से इसी दिन पे 19 दिसंबर को ही इंडिया को कंप्लीट फ्रीडम मिल गई। अब हुआ क्या, इंडियन आर्म फोर्सेस ने 1961 में साढ़े चार सौ साल का यहाँ पर गोवा में क्या हुआ था, साढ़े चार सौ साल का पोर्तुगीज का रूल रहा था यहाँ पर, लेकिन इंडियन आर्म फोर्सेस की मदद से 1961 में यहाँ पर गोवा को आज़ादी मिल गई। ठीक है, इसमें कहा गया कि यहाँ पर 1510 के आसपास बात की जा रही है, पुर्तगाली ने 1510 में भारत के कई हिस्सों का उपनिवेश किया था, यानी कई हिस्सों में इन्होंने रूल किया था यहाँ पर नाइनटीन सेंचुरी के एंड तक, जिसमें से इंडिया वर और यहाँ पर कहा गया गोवा, दमन दीव, दादरा, नागर हवेली, ये सब देखने को मिले। इसके अलावा क्या कहा गया, अगस्त 15 1947 को जब भारत आजाद हो गया, जब भारत आजाद हो गया, गोवा तब भी पोर्तुगीज रूल के अंतर्गत था, गोवा तब भी पोर्तुगीज रूल के अंतर्गत था, और पोर्तुगीज ने कहा कि भैया हम गोवा को छोड़ेंगे नहीं, और जो भी इंडियन टेरिटरीज है, यूनियन टेरिटरीज है, केंद्र शासित प्रदेश है, उनको भी नहीं छोड़ेंगे। कई सारी कोशिशें हुई लेकिन कुछ भी काम नहीं आया। फिर उस time former prime minister India के थे जवाहरलाल नेहरू जी, उन्होंने कहा कि भाई जब कोई काम नहीं आया तो मिलिट्री को इनटू पिक्चर लाओ। तो उन्होंने मिलिट्री की मदद ली और कहा कि भाई एक ऑपरेशन किया जाए जो 36 घंटे का मिलिट्री ऑपरेशन था। कितने का भैया? 36 घंटे का यहाँ पर मिलिट्री ऑपरेशन रहा था, जो कि दिसंबर 18 1961 को कंडक्ट करा गया था, जिसका नाम था ऑपरेशन विजय, जिसका नाम था ऑपरेशन विजय, जिसका विजय का मतलब ही होता है विक्ट्री, मतलब होता है जीत। ऑपरेशन विजय नाम का ये ऑपरेशन आया और इसमें यहाँ पर Indian navy, Indian air force और इंडियन आर्मी के द्वारा अटैक्स वगैरह हुए। फिर 19 दिसंबर को फाइनली इसी पोर्तुगीज रूट से साढ़े चार सौ साल बाद आपका गोवा हो गया आजाद, आपका गोवा हो गया आजाद। क्लियर हुई ये कहानी? अब ये कहानी क्या इंपॉर्टेंट है? ये कहानी क्या इंपॉर्टेंट है? बहुत इंपॉर्टेंट है, एक एक चीज इंपॉर्टेंट है। ऑपरेशन विजय डायरेक्ट पूछ लिया जाएगा, ऑपरेशन विजय डायरेक्ट पूछ लिया जाएगा, ठीक है। पर यहाँ पर अगर आपसे पूछा जाए तो गोवा 30 मई को आजाद हुआ, गोवा के स्टेटहुड डे 30 मई एटीन नाइनटीन एट्टी सेवन होता है, इसीलिए कहा लिबरेशन अलग होता है और गोवा का जो स्टेटहुड डे है ये अलग रहेगा। पणजी यहाँ पर, पणजी यहाँ पर इसकी कैपिटल रहती है, और अगर बात की जाए पणजी यहाँ पर इसकी कैपिटल रहती है, और यहाँ पर अगर आपसे पूछ लिया जाए तो यहाँ प्रमोद सावंत जी इसके सीएम है, प्रमोद सावंत जी सीएम है, जल्दी से देख लेंगे, प्रमोद सावंत जी सीएम है। और गवर्नर कौन है? P S Sreedharan Pillai, P S Sreedharan Pillai यहाँ के गवर्नर है, पी एस श्रीधरन पिल्लई यहाँ के गवर्नर रहेंगे, ये बात याद रखना। गौर यहाँ का पशु होता है, पशु होता है गौर, पशु होता है गौर। यहाँ पे ये बर्ड होती है फ्लेम थ्रोटेड बुलबुल, ठीक है। तो भैया फ्लेम थ्रोट वाली, फ्लेम थ्रोट वाली बुलबुल यहाँ की बर्ड होती है, ठीक है। फिश बोला जाए तो ग्रे मुलेट नाम होता है, क्या होता है? ग्रे मुलेट नाम होता है यहाँ की फिश का, ठीक है। कोंकणी भी कहा जाता है। फूल क्या होता है? फूल यहाँ पर फिर से कौन सा होता है भाई? जैस्मिन होता है, जैस्मिन होता है यहाँ का फूल। और भैया वृक्ष देख लो, पेड़ देख लो, यहाँ पर जो पेड़ होता है होता है मट्टी टर्मिनिला करके पेड़ होता है। कौन सा होता है? मट्टी टर्मिनिला करके यहाँ पर इस पेड़ का नाम होता है, टर्मिनाला करके यहाँ पर इस वृक्ष का नाम होता है, ठीक है। आओ विजय दिवस कब मनाया गया, आओ कुछ एक दिवस देखते हैं और यही हिस्टोरिकल इवेंट से ये दिवस निकल के आए हैं। तो पहले तो विजय दिवस कब मनाया, अभी यार 16 दिसंबर 1971 इंडो पाक वॉर, याद रखना 19। और भैया इसमें ये कितने साल पूरे हुए, गोल्डन जुबली या 50 वर्ष पूरे हुए हैं। गोवा लिबरेशन डे की बात की जाए तो इस बार ये जो लिबरेशन डे है ना, ये इसका यहाँ पर क्या है, लिबरेशन डे है ना, यहाँ पर इसका 50 इयर्स पूरे हुए हैं, ठीक है। अब बात की जाए यहाँ पर 16 दिसंबर को 1971 इंडो पाक वॉर जब आपका बांग्लादेश आजाद हुआ था तब ये दिवस मनाया गया था। नेवी डे ऑपरेशन त्रिदंत के नाम पे बैठा, थोड़ा सा स्पीड ही चलेंगे, ऑपरेशन त्रिदंत के नाम से नेवी डे मनाया गया, ये बात याद रखना। 4 दिसंबर को बिल्कुल बिल्कुल पार्वती शालिनी वर्षा देखते हुए चलना। आगे बात की जाए कॉन्स्टिट्यूशन डे कब मनाया जाता है, भाई 26 नवंबर को, जब आपका भारतीय संविधान, भारतीय संविधान यहाँ पर लाया गया था, अडॉप्ट किया गया था, इसीलिए यहाँ पर ये बनाया जा रहा है। और अगर हम तुमसे पूछ लें भैया ये महापरिनिर्वाण दिवस क्यों मनाया जाता है और क्यों मनाया जाता है महापरिनिर्वाण दिवस, महापरिनिर्वाण दिवस, इसके उपलक्ष्य में आपको सारी बातें बतानी है जिनके लिए ये मनाया जाता है, उनके बारे में कुछ बातें बतानी है, तो ये सारे पॉइंट आपको बताते हुए चलने, ठीक है। होमवर्क आपका उत्तराखंड फाउंडेशन डे रहा था 9 नवंबर, कौन सा सन 2000 को, और कौन सा वाला स्टेट डे था बेटा, ये 27वां स्टेट हो गया था भारत का, कौन सा, उत्तराखंड। चलो बैक टू बैक 3 अवार्ड होंगे, फिर क्वेश्चन पे चलते हैं। बैक टू बैक 3 अवार्ड आपको पढ़ाए जाएंगे, फिर क्वेश्चन पे चलेंगे, ठीक है, फिर क्वेश्चन पे चलेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे। पीएम मोदी जी को ऑनर किया गया भूटान के हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड से। भाई भूटान का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड रहा जिससे हमारे मोदी जी को सम्मानित किया गया, ठीक है। इससे पहले और कौन-कौन से देश के अवार्ड हैं जहां से मोदी जी को सम्मानित किया गया है, ये सारी बातें भी हम लोग देखते हुए चलेंगे। और कौन-कौन से देश के सम्मान है जिसमें यहाँ पर मोदी जी को यहाँ पर सम्मानित किया गया है, ये आपका पॉइंट देखते हुए चलेंगे। पर पहले तो देखते हुए चलें कि ये क्या अवार्ड है जिसके बारे में बात की जा रही है, जिससे यहाँ पर मोदी जी को सम्मानित किया, जल्दी से देखते हुए चलेंगे, ठीक है। ओके, तो आओ देख लेते हैं आगे की बात। कहा गया है भूटान ने 17 दिसंबर को अपना 17 दिसंबर को कहा था, कॉन्फर किया था हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड, जिसका नाम है नगाडाग पे नगाडाग पेलगी कोरलो, नगाडाग पेलगी, पेलगी खोरलो, ये होता है यहाँ का highest. Star mark, star mark पूछा जाएगा कहाँ का अवार्ड होता है, यहाँ भूटान का होता है। लास्ट ईयर मोदी जी ने रिसीव किया था legion of merit, US government ने इनको दिया था, ठीक है। यहाँ पर ये आपका यूएस गवर्नमेंट ने दिया था, यूएस आर्म्ड फोर्सेस द्वारा ये अवार्ड दिया जाता है। और वहीं 2019 में इनको रशिया से एक order of Saint Andrew award दिया गया था और यूएई ने 2019 में ही मोदी जी को ऑर्डर ऑफ जायद अवार्ड, ये जितने भी अवार्ड देना ना मोस्ट इंपॉर्टेंट मार्क कर लो, क्योंकि करंट नहीं स्टैटिक भी कहा जा सकता है कि कौन सा देश ये अवार्ड देता है। ऑर्डर ऑफ जायद यूएई ने दिया था और 2019 में मोदी जी को दिया गया था। 2019 में ही रशिया का order of Saint Andrew Modi ji को दिया गया था। लास्ट ईयर मोदी जी को legion of merit US government ने दिया था, यूएस आर्म्ड फोर्सेस द्वारा दिया गया था। और नंगदाग पेल जी खोरलो, ये ये भूटान का भैया आपका, यहाँ पर भूटान का नेशनल डे मनाया जाता है 17 दिसंबर को। इसी उपलक्ष्य में यहाँ का सबसे बड़ा, जैसे भारत रत्न अपने आप तो वैसे इनका सबसे बड़ा सिविलियन अवार्ड है जो मोदी जी को दिया गया, जो मोदी जी को दिया गया। भैया भूटान कैपिटल क्या होती है? कैपिटल होती है थिम्फू। कैपिटल क्या होती है भैया? थिम्फू होती है। SSC जीडी का क्वेश्चन भूटान के बारे में अगर आपसे बात की जाए तो कैपिटल क्या होती है? थिम्फू होती है। क्या होती है कैपिटल यहाँ की? थिम्फू होती है। और करेंसी क्या होती है? करेंसी होती है नगल्ट्रम। करेंसी क्या होती है? नगल्ट्रम करेंसी होती है। और यहाँ पर लोटे श्रिंग, लोटे श्रिंग कौन है? लोटे श्रिंग यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं, ये बात याद रखना। फटाफट से सेशन भैया जल्दी से चलाएंगे थोड़ा सा और देखते हुए चलेंगे बातें। सात बार के फॉर्मूला वन चैंपियन को नाइटहुड यहाँ पर अवार्ड मिला विंडसर कासल लंदन में। Knighthood at Windsor Castle London क्या हुआ है? इसके अंतर्गत इनको एक उपाधि भी मिली है और सात बार के फॉर्मूला वन चैंपियन हैं जिनका नाम है लुइस हैमिल्टन, ये इनको दिया गया है। लुइस हैमिल्टन बने हुए हैं, पीछे नाम पढ़ना लुइस हैमिल्टन। आओ देखते हुए चलते हैं। तो भैया हैमिल्टन साहब को ये ऑनर दिया गया और इसके अंतर्गत इनको सर का टाइटल दिया गया। क्या सर का टाइटल दिया गया है? क्योंकि भैया और यहाँ पर याद रखना इनके पहले एफ वन ड्राइवर्स जैक ब्रहम और ब्राब्रहम और स्टीरिंग मॉस और जैकी स्टीवर्ट, इन तीन को यहाँ पर यह अवार्ड दिया जा चुका था। पर हैमिल्टन पहले ऐसे पर्सन है जो अभी भी यहाँ पर इस स्पोर्ट्स में कम्पीट कर रहे हैं और कम्पीट करते करते ही इनको ये अवार्ड दिया गया, कम्पीट करते करते ही इनको ये अवार्ड दिया गया। ये बात याद रखना, ये बात याद रखना। आगे एक और अवार्ड है इंडस एंटरप्रेन्योर। भाई द इंडस एंटरप्रेन्योर्स हैं जिन्होंने आदित्य बिरला ग्रुप के चेयरमैन है कुमार मंगलम बिरला, इनको global entrepreneur of the year award दिया बिजनेस ट्रांसफॉर्मेशन ने। यानी कि कुमार, कुमार मंगलम बिरला जी को global entrepreneur of the year award दिया गया बिजनेस ट्रांसफॉर्मेशन के लिए, और ये अवार्ड दिया द इंडस एंटरप्रेन्योर्स ने, द इंडस एंटरप्रेन्योर्स ने। आओ देखते हुए चलते हैं। तो ये जो अवार्ड दिया गया है ये बिरला ग्रुप के चेयरमैन को ये अवार्ड दिया गया। जो ये सेरेमनी हुई थी ये दुबई में हुई थी और इसके अंतर्गत भाई जो इनका, जो इनका इसी फील्ड में कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के समय में भी जो इनका कॉन्ट्रीब्यूशन रहा था इसी अपनी फील्ड में, उसके लिए यहाँ पर वो कुमार मंगलम जी को ये अवार्ड टी I E ने यहाँ पर सम्मानित किया गया है। और कुमार मंगलम जी ने किनको किनको ज्वाइन किया इसमें, तो भैया अगर बात की जाए इसके अंतर्गत इलॉन मस्क जी को global entrepreneur of the year immigrant entrepreneur मिला है, इमिग्रेंट एंटरप्रेन्योर में ये अवार्ड मिला है। जेफ बेजोस जी को ये फर्स्ट जनरेशन अवार्ड मिला है ग्लोबल एंटरप्रेन्योर टीआईई के द्वारा। और सत्या नाडेला को एंटरप्रेन्योरियल सीईओ अवार्ड दिया गया है इसी global entrepreneur of the year में, जिसमें कुमार मंगलम जी को ये अवार्ड दिया गया है। और ये अवार्डीज सिलेक्ट किए गए थे इनके द्वारा टिम ड्रेपर जो इसके वेंचर कैपिटलिस्ट रहे, ज्यूरी रहे, ठीक है। याद रखोगे Kartik good morning, Jaiswal ji good morning, ठीक है। अब भैया यहाँ पर आगे की बात जल्दी से डिस्कस करते हैं, टाइम कम है और थोड़ा सा आगे अभी थोड़ा सा और कंटेंट है किस चीज का, इंपॉर्टेंट एमसीक्यू का। सातवां doctor M S Swaminathan award 2017 से 19 के लिए किसको दिया गया, किसको दिया गया भैया? वी प्रवीण राव जी को, याद रखना वी प्रवीण राव जी को सातवां doctor M S Swaminathan award दिया गया, ठीक है जी। हाँ, ओमिक्रॉन के महाराष्ट्र में भी कल देख रहे थे सबसे ज्यादा केस है। फिफ्टी सेवेंथ ज्ञानपीठ पुरस्कार किसको दिया गया? दामोदर म्यूजो को दिया गया, दामोदर म्यूजो को दिया गया। और अगर कोंकणी है पोएट है, अगर पूछा जाए फिफ्टी सिक्स वाला किसको दिया गया, तो नीलामी फुकान जूनियर, कहाँ के हैं? असम के हैं, जिनको यह अवार्ड दिया गया, याद रखना। फिर general of Indian army, Nepal के आर्मी चीफ को यह दिया गया और ये रैंक किसको? प्रभु राम शर्मा जी को दिया गया, जो आपके नेपाल के आर्मी चीफ हैं, जो आपके नेपाल के आर्मी चीफ हैं। वहीं अगर बात की जाए रॉय रोपेश गोयल को young geo spatial scientist award दिया गया, जो कहाँ से भैया? IIT Kanpur, mobile master ji वाला IIT Kanpur, Indian air force से एमओयू साइन करने वाला आईआईटी कानपुर। चलो रॉयल बंगाल टाइगर, क्वेश्चन ज्यादा नहीं है, जल्दी से वाइंड अप करते हैं। रॉयल बंगाल टाइगर को यहाँ पर स्पॉट किया गया, देखा गया बक्सा टाइगर रिजर्व में तेईस साल बाद। बेसिकली कहा गया था कि यहाँ पर ये टाइगर जो है, है नहीं, ठीक है, पर स्टिल यहाँ पर बोला गया कि फिर भी यहाँ बक्सा टाइगर रिजर्व में ये आपको देखने को मिला। और ये कहाँ पर होता है? वेस्ट बंगाल में। ऐसे ही न्यूज निकलती हैं, ऐसे ही न्यूज निकलती हैं, ठीक है। बक्सा टाइगर रिजर्व वेस्ट बंगाल में होता है। यहाँ पर जी I R यानी कि जियोग्राफिकल इंडिकेशन रजिस्ट्री ने कहा है कि यहाँ पर कहीं के मखाने को मिथिला मखाने की रीनेमिंग दी गई है, ठीक है, यानी कि ये यहीं का जीआई टैग होल्ड करता है। और यदि तुम इस जगह के मिथिला मखाना, मिथिला नाम जानते होगे तो तुम ये बता पाओगे कौन सा स्टेट है। तो भैया ये स्टेट है बिहार मखाने को मिथिला मखाने की रीनेमिंग कर दी गई। तो कहा गया है केंद्रीय वाणिज्य मंत्रालय के अधीन भौगोलिक संकेत रजिस्ट्री ने बिहार मखाना का नाम बदलकर मिथिला मखाना करने की याचिका स्वीकार कर ली है। मिथिला मखाना, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, अब ये जो होमवर्क था दो योजना, ये हम मंडे को डिस्कस करेंगे। भाई मेरा मन है, शालिनी जी ने पार्टिसिपेट किया है और भी लोग पार्टिसिपेट करें। अच्छा, अब यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर इन्होंने बताया बैटल ऑफ बक्सर के बारे में और पानीपत के थर्ड तीसरे युद्ध के बारे में, ये हम लोग मंडे को डिस्कस करेंगे। इसके साथ साथ आपका, और ये दो योजना है बहुत अच्छे, ठीक है, जिसमें इन्होंने नाम दिया बेटा तेजस्विनी और हौसला, बिल्कुल बिल्कुल ये याद रखना, तेजस्विनी और हौसला जम्मू कश्मीर BANK के लिए ये लाई गई है, ये इंपॉर्टेंट बनता है। बैटल ऑफ बक्सर और पानीपत, और लोग भाई पार्टिसिपेट करना, बताना। इसी के साथ साथ आपको यहाँ पर, यहाँ पर आपका सेशन वाइंड अप होता है। भाई सेशन कैसा लगा, सेशन कैसा लगा जरूर बताते चलना, सेशन कैसा लगा भाई जरूर बताते चलना। पसंद आया हो सेशन तो भाई इसको लाइक करते चलना, ज़्यादा से ज़्यादा सेशन पसंद आया हो तो इसको लाइक करते चलना। और यहाँ पर first and second battle of Panipat भी बताते चलना। First and second battle of Panipat किसके बीच में हुआ, कौन से किसके बीच में लड़ाई हुई, क्या वर्ष था, इसके बारे में बातें आपको बताते हुए चलनी है। और साथ ही साथ अगर सेशन पसंद आया तो इसको भैया लाइक कर देना। और अगर यहाँ पर बेटा बक्सा टाइगर रिजर्व होता है यहाँ पर, कहाँ बंगाल में कार्तिक, उसकी बात कर रहे हैं। और भाई अगर पसंद आया तो लाइक करना, सब्सक्राइब नहीं किया हमारे चैनल को तो सब्सक्राइब बेटा ज़रूर कर लेना। और हमारे Safalta क्लासेस ऐप को डाउनलोड कर लेना, Safalta ऐप को डाउनलोड करना है जहाँ पे आपको सारी की सारी पीडीएफ और इंपॉर्टेंट नोट मिलेंगे। और जुड़ना मत भूलना डिफेंस नॉलेज के सेशन में सुबह ग्यारह बजे और साथ ही साथ स्टैटिक न्यूज़ में सुबह दोपहर में सवा बारह बजे। इसी के साथ thank you very much students, have a very very nice day बेटा। हर हर महादेव।